दी स्मार्ट शो प्रेजेंट टैन अमेजिंग साइकोलोजी फैक्ट नमबर वन मीजिक चेंज मूड हम सब जानते हैं कि मीजिक हमारे मूड को बदलने की शमता रखता है एक हाई एनरजेटिक मीजिक को सुनने से आप मोटिवेट फिल करते हैं सैड मीजिक आपको उदास और उदास मैसुस करा सकता है आप किस तरह का मीजिक सुनना पसंद करते हैं यह वास्तों में परवाइट करता है कि आप इस दुन्या को कैसे देखते हैं 2011 के एक स्टडी में लोगों को हैपी और सैड मीजिक सुनते हुए happy और sad emoji को mark करने का काम दिया गया नतिज़ा यह देखा गया कि sad music सुनते समय अधिकांश लोग sad emoji को mark करे थे और वहीं दूसरी तरफ happy music सुनने वाले अधिकांश लोग बल्कि सभी लोग happy emoji को mark करे थे का जाता है कि जैसे जैसे आप दीखते सुनते हैं वैसे वैसे आपका brain response करता है या ठीक ऐसा ही हो रहा था इसलिए एक्साइच के दोरान energetic music आप में जोज भर देता है और soft music आप concentrate करने में मदद करता है नंबर टू डूनिंग kruger effect 1999 में दो social psychologist ने पाया कि intelligent intelligent लोग हमेशा खुद को average से नीचे मानते हैं और कभी भी खुद को दूसरों की तुलना में अधिक smart नहीं मानते हैं वह इंवरेज IQ वाले लोग इसका बिल्कुल उल्टा करते हैं वह उने लगता है कि वह बाकियों से बहतर है इसलिए अगर आप ऐसे लोगों से मिलते हैं जो दिखाते कि वह कितना smart है तो समझ ले कि यह सिरफ एक डनिंग kruger effect का प्रभाव है वह उतना intelligent नहीं है जितना दिखा रहे हैं ठीक वैसे जैसे exam और intro देने से पहले तो ऐसे समय आप खुद को कैसे शांत रखते हैं साइकोलजी कहता है कि अगर आप उस समय अपना पसंदीदा गाना सुनते हैं या अपने मन में गुंगुनाते हैं तो काफी यह तक फायदा हो सकता है यह सुनकर आपको थोड़ा अजी को रोटी सोल के स्तर को भी कम करता है जिससे आप शांत और confident फील करते हैं नमबर फोर पाउर ओफ साइलेंस आगर आप चाहते कि conversation आगे बढ़े लेकिन समझ नहीं आ रहा कि किस बारें बात की जाए तो सबसे आसान तरीका है कि आप जिस किसी से भी बात कर रहे हैं उससे ए पाता है तब जानकारी हासल करने के लिए एक सवाल पूछे और बस चुप रहें क्योंकि किसी को भी बातचीत के दोरन खामोश रहना या पसंद नहीं होता जिससे बचने के लिए सामने वाला information share करने लगता है या कुछ और बात करने लगता है जिससे बातचीत चलती रहती लें अगर अगर आप अपने बारे में किसी के मन में अच्छा प्रभाव बनाना चाहते हैं तो नहीं और पसंद हो जिसे वे आपसे बात करने में अधिक रूची लेंगे क्योंकि वो जिस बारें बात करना चाते हैं आप उसमें रूची दिखा रहे हैं जो आपको एक पसंद करने योग्य वैक्ति बनाता है और जैसे कि दलाई लामा कहते हैं जब आप बात करते हैं तो आप वही दोरा रहे होते हैं जो आप पहले से जानते हैं लेकिन अगर आप सुनते हैं तो आप कुछ नया सीख रहे होते हैं नमबर सिक्स, कॉल पीपल बाई दे नेम्स साइकॉलोजिस कहते हैं कि हर वेक्तियों का अपना नाम सुनना बहुत पुसंद है क्योंकि हमारा नाम हम सभी के लिए बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए जब कोई आपका नाम याद रखता है तब आप अपने इंपोर्टेंट को फील करते हैं आपने देखा होगा कि जब कोई आपका नाम भूल जाता है तो आप इंसल्टिड फील करते हैं इसलिए जब आप किसी जब बात कर रहे हो तो अपने सामने उस वक्ति के नाम का यूज़ करें जो उसे important मैसूस कराएगा और वो आपके साथ अधिक comfortable फील करेगा क्या आपको लगता है कि आप मल्टी टास्किंग कर सकते हैं neuroscience के according हमारा brain एक समय में केवल एक ही चीज़ पर ध्यान के निरित कर सकता है कभी-कभी जब आप एक ही समय में दो काम कर रहे होते हैं तो आपको ऐसा लग सकता है कि आप मल्टी टास्किंग कर रहे हो लेकिन वास्तों में आपका दिमाग तीजी से उन दो कामों के बीच अपना ध्यान के निरित कर रहा होता है हम किसी के साथ चलते समय दूसरे से बात करते हैं हम सांस लेते हैं पल के जबगाते हैं क्योंकि ये सब behavior अपने आप हो रहा है जैसे आपको हर कदम के साथ ये सोचने के जुरूत नहीं कि हमें एक और कदम उठाना है ये बस अपने आप हो जाता है लेकिन एक ऐसा काम जिसमों बहुत ज्यादा ध्यान देने की जुरूत है वहाँ दोनों एक साथ काम नहीं कर सकते हैं पूर एक्जामपल किताब पढ़ते हुए टीवी देखना अब यह आपको लगेगा कि आप दोनों काम एक साथ कर रहे हैं लेकिन असल में एक टाइम पर आपका ध्यान या तो पढ़ने पर होता या फिर टीवी देखने पर नमबर आठ रैसी प्रोकेशन जब कोई हमें मुफ्त में उपवार देता है या हमारी मदद करता है तो हमें उसे भी उपवार देने या उसकी मदद करने का मन करता है क्योंकि जातर समय हर कोई किसी का ऐसान मुफ्त में लेना पसंद नहीं करता है क्योंकि लोग सोचते हैं कि जब कोई उनसे बस लेता है उन्हें कभी कुछ नहीं देते तो दूसरे उन्हें negative person मानते हैं कई बार ऐसा होता है कि आप किसी के साथ किसी restaurant में जाते हैं और वो सारा बिल खुद बर देता है लेकिन आप से एक पैसा भी नहीं लेते तो आपको सौभावी के लगता है कि आप उसे भी dinner पर बुलाए ताकि आप खुद बेए करें ताकि उनका एहसान उतार सकें इसलिए अगर आप चाहते हैं कि दूसरे लोग भी आपके लिए कुछ करें तो पहले उन्हें free में कुछ value दे ताकि उन्हें भी आपकी मदद करने की need free लो हम जिसे पसंद करते हैं या जो हमारे लिए important है हम उसकी बातों को सुवती हा कह देते हैं लेकिन वो कौन सा factor है जिससे हम दूसरों को पसंद करने लगते हैं आई इसके बारे में जानते हैं लोगों का पहनावा उनका शारिक बनावट और उनका रूप यह सब हमें शारिर रूप से लोगों के और attract करता है या तो हम शारिर रूप से attract होकर उन्हें अपने जिए उनका इसा बनाना चाते हैं या हम खुद उनके जैसा दिखाना चाते हैं यह दो factor होते जो हमें शारिर रूप से किसी के और आकर्षित करता है नमर बी similarity कॉंप्लिमेंट हम सभी लोगों से अपनी कॉंप्लिमेंट सुनना बहुत पसंद है बले वह पूरी तरह से सच ना हो तब भी क्योंकि हमारी प्रिशंसा सुनने से हमारा कॉंफिडेंट बढ़ता है और जब कोई हमें ऐसा फील करता है कि हम उसे बहुत पसंद करने लगते हैं सरल शब्दों में लोगों को ठीक से देखिए और उनके विशेश गुणों की प्रिशंसा करें जिससे आप उस व्यक्ति के लिए पसंद करने योगे व्यक्ति बन जाएं हम जितने अधिक लोगों से मिलते हैं उतना ही हम उन पर भरोसा करने लगते हैं साथ ही उन सभी जगाओं पर जहां हम पहले जा चुके हैं जो अनुभव एक साथ हमने पहले किया है वो सब हमें संबंदिद मैसूस कराता है हमारे सामने पूरी तरह से अजीब और नई चीजों से हम वही चीज़े चुनते जिन से हम परीचित है जब आप किसी के साथ एक साथ काम करते हैं तो आपको वह काम पसंद हो या नहीं लेकिन फिर भी यदि आप उन सभी के साथ मिलकर वह काम कर रहे हैं तो आप उस वक्ति के साथ अपने आप संबंद बना लेते हैं जैसे किसी खेल पर एक की टी में खेलना या किसी प्रज़र्ट पर एक साथ काम करना क्या आपने कभी सोचा कि आदत बनने में कितना समय लगता है पहले ऐसा माना जाता था कि किसी भी आदत को बनने या छोड़ने में सिर्फ 21 डेज लगते हैं लेकिन एकने साइकोलोजिन रिसर्च के मताविक किसी भी आदत को बनने में करीब 66 जेज लगते हैं इसलिए जो कोई भी नई आदत ये सोच कर बनाने लगते हैं कि 21 दिन के बाद उन्हें इसकी आदत हो जाएगी और जब वो 22 दिन में ऐस सफल हो जाते हैं तो उन्हें बहुत निराशा होती है रिसर्च के अनुसर यदि आप 66 दिनों को तीन भागों में विवाजित करें या पहले 22 दिनों में आप बहुत ऐस सहज फील करने लगे अगले 22 दिन आपके द्वारा बिल्कुल भी नहीं समले जाएंगे तो आप उस हैबिट को बनाना लगवबंद कर देंगे और पिछले 22 दिनों के बाद वो हैबिट आपके मन में और शरीर से जुट जाएंगे वो हैबिट आपकी डेली लाइफ में आ जाएगे और आप सफलता के साथ एक नया हैबिट बनाना होगे